Hello everyone, welcome to learn with tricks. आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं IPL 2022 से related top points and MCQ questions जो अभी रिसेंटली 29 मई को एंड हुआ है। सो, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस IPL 2022 से बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चंस को आज हम यहाँ पर याद करने वाले हैं and most of the questions को अपन ट्रिक से याद कर लेंगे। सो, अब स्टार्ट करते हैं फटाफट से। सो फर्स्ट पॉइंट है मेज़बान देश IPL 2022 या host country IPL 2022 is India. Okay, so India ने इस बार होस्ट किया है IPL 2022। सो अब हमें इसे कैसे ध्यान रखना है कि जितने भी अदर कंट्रीज़ के प्लेयर्स हैं ना, तो वो क्या कह रहे हैं कि इस बार हम आईपीएल अपने ही घर के अंदर खेलेंगे। तो अंदर यानी कि इन, क्योंकि पिछले बार कोविड की वजह से गेम को बीच में रोक दिया गया था और बहुत सारे प्लेयर को कोविड भी हो गया था। तो सबने क्या कहा कि इस बार हम अपने घर के अंदर यानी कि इन में खेलेंगे। तो इन से क्या हो जाएगा, India. Okay, so host country IPL 2022 की कौन है इस बार, इंडिया, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है संस्करण या एडिशन। तो इस बार आईपीएल का कौन सा संस्करण खेला गया है, फिफ्टींथ। ओके, सो आईपीएल ने क्या कहा है ना कि इस बार आईपीएल खेलने के लिए आपको बिल्कुल फिट होना ज़रूरी है। तो फिट होना ज़रूरी, तो फिट यानी कि फिफ्थ, तो फिफ्थ से क्या हो जाएगा, फिफ्टीन। ओके, सो एडिशन कौन सा खेला गया है इस बार, फिफ्टीन, राइट। सो नेक्स्ट पॉइंट है कुल मैच यानी कि टोटल मैचेस, और टोटल मैचेस कितने खेले गए हैं, 74, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है फाइनल मैच, और फाइनल मैच इस बार कहाँ पर खेला गया, तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद गुजरात में। ओके, सो फाइनल का जब मैच हुआ होगा तो जो भी चैंपियन बना है इस आईपीएल का उसको बहुत ज़्यादा मोटी रकम मिली होगी, है ना। तो बहुत ज़्यादा मोटी रकम मिली, तो मोटी यानी कि मोदी। सो कौन से स्टेडियम में खेला गया, मोदी स्टेडियम अहमदाबाद गुजरात में, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है चैंपियन टीम, यानी कि इस बार की चैंपियन टीम कौन रही है, तो गुजरात टाइटंस रही है, ठीक है। तो कैसे ध्यान रखना है, यहाँ पे क्या लिखा है ना, चैंप, और चैंप मतलब क्या होता है, बच्चे। ओके, तो जो बच्चे होते हैं ना वो रात में भी खेलने के लिए परेशान रहते हैं। ओके, तो रात में भी खेलने के लिए परेशान यानी कि गुजरात टाइटंस, और ये इसका पहला टाइटल है। ओके, नेक्स्ट है पुरस्कार की राशि यानी कि प्राइज मनी कितनी दी गई है, 20 करोड़ का नगद प्राइस यानी कि 20 करोड़ कैश प्राइस दिया गया है। ओके, सो अब किसकी बात हो रही है यहाँ पे, चैंपियन टीम। तो चैंपियन टीम कौन है, गुजरात टाइटंस। सो अब ये चैंपियन बन गई है तो उसके को बहुत ज़्यादा ट्रॉफीज और पैसे वगैरह मिले होंगे। सो ये पैसे और ट्रॉफी किस में रख के ले जाएंगे, बस में ही रख के ले जाएंगे। तो बस यानी कि 20, सो कितना प्राइस दिया गया है, 20 करोड़ रुपए का कैश प्राइस। ओके, नेक्स्ट है उपविजेता टीम या रनर अप टीम कौन रही है, राजस्थान रॉयल्स रही है। अब यहाँ पे क्या लिखा है ना, रन, तो रन यानी कि भागना, और आप भागोगे कहाँ पे, किसी ना किसी जगह पे यानी कि किसी ना किसी स्थान पे। So Rajasthan, okay, so Rajasthan Royals बनी है उपविजेता टीम। ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट है पुरस्कार की राशि। तो पुरस्कार की राशि कितनी दी गई है रनर अप टीम को? साढ़े बारह करोड़ का नगद, ओके, यानी कि साढ़े बारह करोड़ कैश पेमेंट दिया गया है किसको? रनर अप टीम को भी। अब किसकी बात हो रही है ना यहाँ पे साढ़े बारह, तो हमें इसे कैसे ध्यान रखना है ना, क्योंकि ये रनर अप रही है ना तो इसने जरूर अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया होगा। तो कैसे ध्यान रखना है, इसने ना सड़ी हुई परफॉर्मेंस दी, तो सड़ी हुई से क्या याद रखना है, सड़ी यानी कि साढ़े, ओके, तो सड़ी हुई परफॉर्मेंस दी जिसकी वजह से ना बैट और बॉलिंग ये लोग अच्छी नहीं कर पाए। तो बैट और बॉलिंग, तो बॉलिंग से क्या समझ में आ रहा है, बॉ यानी कि बारह, ओके, तो बारह और साढ़े से क्या मिल जाएगा, साढ़े बारह, ओके, तो साढ़े बारह रुपये का नगद प्राइस दिया गया है, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है ऑरेंज कप, और ऑरेंज कप किसे मिला है? जॉस बटलर को, जिन्होंने 863 रन्स बनाए हैं एंड ये कौन सी टीम के हैं? राजस्थान रॉयल्स के हैं। अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है ना, ऑरेंज। सो ऑरेंज से कैसे रिलेट करना है, ऑरेंज का क्या बनता है, जूस, तो जूस यानी कि Jos, so Jos Buttler, okay. So Jos Buttler ने बहुत सारे टाइटल्स वॉन किए हैं, तो अभी हम आगे उन्हें पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट है पर्पल कप, और पर्पल कप किसने जीता है? यजुवेंद्र चहल ने, जिन्होंने 27 विकेट लिए हैं, ओके। और ये कौन सी टीम के हैं? राजस्थान रॉयल्स के हैं। अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है ना, पर्पल, तो पर और पर किसके होते हैं? बर्ड के होते हैं। और बर्ड ना सुबह सुबह चहल पहल करती रहती है ना, तो सुबह सुबह चहल पहल, तो चहल यानी कि Yuzvendra Chahal, okay. So purple cup किसे मिला है? यजुवेंद्र चहल को मिला है, राइट। नेक्स्ट है सबसे मूल्यवान खिलाड़ी यानी कि मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर किसे दिया गया है? जॉस बटलर को दिया गया है। अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है? मोस्ट वैल्यूएबल, ओके। सो कहीं पे अगर आप काम कर रहे हो ना, सबसे ज़्यादा वैल्यू किसको दोगे? बॉस को, तो बॉस यानी कि Jos, so Jos Buttler, okay. Next है इमर्जिंग प्लेयर अवार्ड किसे दिया गया है? उमरान मलिक, और ये कौन सी टीम के हैं? सनराइजर्स हैदराबाद, ओके। अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है? इमर्जिंग प्लेयर यानी कि उभरता हुआ प्लेयर, ओके। तो बस अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस हमें जाना है, और हम कैसे ध्यान रखेंगे कि अब धीरे धीरे ना हमारी उम्र भी क्या होती है, उभरती जाती है, घटती तो है नहीं, उम्र भी धीरे धीरे बढ़ती जाती है यानी कि उभरती जाती है। तो उम्र यानी कि Umran Malik, okay. So emerging player का अवार्ड किसे दिया गया है? उमरान मलिक को, और ये कौन सी टीम के हैं? Sunrisers Hyderabad, right. Next point है प्रायोजन यानी कि स्पॉन्सरशिप, और इस बार IPL 2022 को किसने स्पॉन्सरशिप किया है? टाटा ने किया है, और पहले कौन करता था? वीवो करता था, ओके। नेक्स्ट पॉइंट है पंद्रहवें एडिशन ऑफ आईपीएल में टोटल 1000 छक्के लगाए गए हैं, जो अब तक का हाईएस्ट रिकॉर्ड बन चुका है, ओके। सो इस बार के आईपीएल में 1000 छक्के लगाए गए हैं, जो अब तक का सबसे हाईएस्ट स्कोर है, ओके। नेक्स्ट पॉइंट है longest six by Liam Livingstone. तो सबसे लंबा छक्का किसने लगाया है? लियाम लिविंगस्टोन ने। सो आप हमें इसे कैसे ध्यान रखना है, यहाँ पे किसकी बात हो रही है ना, लॉन्गेस्ट, तो लॉन्गेस्ट यानी कि लंबा। अब जब इतना लंबा छक्का लगाया होगा आसमान में 117 मीटर का, तो कहीं ना कहीं जाके तो हिट किया ही होगा। ओके, सो इस टाइम किसका सीजन चल रहा है? आम का सीजन चल रहा है। ओके, सो हम अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस हम जाएंगे तो हमें कैसे ध्यान रखना है कि आम का सीजन चल रहा है इस बार और उसी को जाके हिट करा, तो आम को जाके हिट किया, जब लॉन्गेस्ट सिक्स मारा तो आम यानी कि ली आम। सो लियाम लिविंगस्टोन ने लॉन्गेस्ट सिक्स लगाया है IPL 2022 में, कितना लंबा? 117 मीटर का। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है युजवेंद्र चहल ने केकेआर के खिलाफ IPL 2022 में पहली हैट्रिक ली है, यानी कि Yuzvendra Chahal took first hattrick against KKR in IPL 2022 में। अब किसने हैट्रिक लिया है? युजवेंद्र चहल ने लिया है। तो यहाँ पे क्या लिखा है ना, यूजी, तो यूजी यानी कि ईजी। ओके, सो किसी भी चीज़ को इजी बनाने के लिए ना हम उसमें क्या अप्लाई कर देते हैं, ट्रिक अप्लाई कर देते हैं ताकि वो चीज़ इजी बन जाए। तो इजी यानी कि ट्रिक यानी कि hat trick. Okay, so first hat trick किसने बनाई है IPL 2022 में? युजवेंद्र चहल ने। ओके, सो IPL 2022 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे उन सभी पॉइंट्स को आज हमने यहाँ पर पढ़ लिया है एंड I hope आप लोग को याद भी हो गया होगा। तो अब चलते हैं हम MCQ questions की तरफ। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, IPL 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? Which team has won the IPL 2022 title? So the correct answer is Gujarat Titans. Okay, so अब हमने इसे कैसे ध्यान रखा था कि गुजरात टाइटंस क्या बनी है? चैंपियन, और जो चैंप होते हैं वो रात में भी खेलने के लिए परेशान रहते हैं, तो रात यानी कि Gujarat Titans. Okay, second question है, IPL 2022 की मेजबानी किस देश ने की? विच कंट्री होस्टेड IPL 2022? तो सारे प्लेयर्स ने क्या कहा कि इस बार हम घर के अंदर खेलेंगे, तो अंदर यानी कि इन यानी कि India. Okay, question number third is, IPL 2022 का फाइनल मैच किस स्टेडियम में खेला गया था? In which stadium the final match of IPL 2022 was played? So the correct answer is Narendra Modi stadium. Okay, so इसे भी हमने कैसे ध्यान रखा था, यहाँ पे किसकी बात हो रही है? फाइनल मैच। और फाइनल मैच जब हुआ होगा ना तो चैंपियन टीम को क्या मिला? बहुत ज़्यादा मोटी रकम मिली होगी, तो मोटी यानी कि मोदी, सो नरेंद्र मोदी स्टेडियम में। Okay, fourth question is, IPL 2022 में कौन सी टीम उपविजेता है? Which team is the runner up in IPL 2022? तो रनर अप की बात हो रही है, तो रनर अप यानी कि रन, और रन करने के लिए कोई ना कोई आपको स्थान चाहिए, तो स्थान यानी कि Rajasthan Royals. Okay, question number next is, IPL 2022 में ऑरेंज कप किसने जीता है? Who won the orange cap in IPL 2022? Okay, अब ऑरेंज कैप की बात हो रही है, सो ऑरेंज से क्या बनता है? जूस, तो जूस यानी कि Jos Buttler. Okay, six question is, IPL 2022 में पर्पल कैप किसने जीता है? यहाँ पे कैप होगा। Okay, who won the purple cap in IPL 2022? So अब हमने इसे कैसे ध्यान रखा था, यहाँ पे क्या लिखा है? पर, तो पर किसके होते हैं? बर्ड के, और बर्ड सुबह सुबह क्या करती रहती है? चहल पहल करती रहती है, तो चहल यानी कि Yuzvendra Chahal. Okay, seventh question is, IPL के एक सीजन में 4 शतक लगाने वाले दूसरे बल्लेबाज कौन बने हैं? Who has become the second batsman to score 4 centuries in a season of IPL? So the correct answer is Jos Buttler. Okay, so Jos Buttler से जितने भी रिलेटेड पॉइंट्स हैं अभी हम उसको आगे एक जगह पर देख लेंगे, जिससे इजीली हमें याद हो जाएगा कि जॉस बटलर को कौन-कौन से टाइटल दिए गए हैं। ओके, Eighth question is IPL 2022 में मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार किसने जीता है? Who won the man of the match award in IPL 2022? So the correct answer is Hardik Pandya. Okay, अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है? Man of the match award. Okay, so यानी कि जितने भी मैन्स होंगे ना उन सभी में से मैन ऑफ द मैच मिला है। तो किसे मिला होगा? जो बहुत ज़्यादा हार्ड खेला होगा, यानी कि अब बोलते हैं नहीं बहुत हार्ड बहुत हार्ड, यानी कि जिसने बहुत हार्ड खेला होगा, बहुत अच्छा खेला होगा, तो हार्ड यानी कि Hardik Pandya. Okay, question number ninth is IPL 2022 में सबसे मूल्यवान खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है? Who won the most valuable player award in IPL 2022? So हमने इसे कैसे ध्यान रखा था कि मोस्ट वैल्यूएबल और सबसे ज़्यादा वैल्यू किसकी की जाती है जब हम कहीं काम करते हैं अपने बॉस की, तो बॉस यानी कि Jos, so Jos Buttler. Okay, tenth question is किस बल्लेबाज ने एक आईपीएल सीजन में सबसे ज़्यादा बाउंड्री लगाने का रिकॉर्ड बनाया है? Which batsman holds the record for hitting the most boundaries in an IPL season? Okay, so the correct answer is option B, Jos Buttler. Okay, so Jos Buttler ने ही हिट किया है most boundaries in an IPL season. Okay, अब जॉस बटलर से रिलेटेड जितने भी डिफरेंट डिफरेंट टाइटल्स इन्हें दिए गए हैं उसे अब अभी हम देख लेते हैं यहाँ पे। ओके, सो जॉस बटलर को मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर अवार्ड भी मिला है IPL 2022 में और record for hitting the most boundaries in an IPL season. Okay, और इन्होंने रिकॉर्ड भी बनाया है जिसने सबसे ज़्यादा बाउंड्री को हिट किया है और ये सेकंड बैट्समैन बन गए हैं to score 4 centuries in a season of IPL. Okay, so ये सेकंड बैट्समैन बने। सो बस हमें कैसे ध्यान रखना है ना, तो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर, तो वैल्यू किसकी करते हैं? बॉस की, तो बॉस यानी कि Jos, so Jos Buttler. Okay, और रिकॉर्ड भी बनाया है for hitting the most boundaries in an IPL season. So अगर आपका बॉस से पंगा हो गया ना तो बॉस आपको बाउंड्री पे लाके खड़ा कर देगा। तो बस हमें बॉस से रिलेट करके इनके सारे टाइटल्स को याद कर लेना है जो भी इन्हें 3 टाइटल्स दिए गए हैं। ओके, अगर आपकी बॉस से बहस हो गई तो बॉस आपको बाउंड्री पे लाके खड़ा कर देगा। तो बाउंड्री यानी कि सबसे ज़्यादा बाउंड्री किसने हिट की है? जॉस बटलर ने। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है second batsman to score 4 centuries in a season of IPL. So 4 centuries इन्होंने बनाई है। सो कैसे ध्यान रखना है ना कि बॉस है ना, और यहाँ क्या लिखा है 4 सेंचुरी, तो 4 सेंचुरी अगर हम ऐसे लिखें तो क्या समझ में आ रहा है ना, 4 सेंट यानी कि 4%। ओके, सो बॉस से अगर आपने ज़्यादा बहस की ना तो बॉस आपकी सैलरी में से 4% काट लेगा। तो 4% यानी कि 4 सेंट यानी कि 4 century. Okay, so Jos Buttler को 3 टाइटल्स दिए गए हैं, most valuable player award in IPL 2022, record for hitting the most boundaries in an IPL season and second batsman to score 4 centuries in a season of IPL. Okay, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ऐसा बल्लेबाज आईपीएल के इतिहास में रिटायर्ड हर्ट होने वाला पहला बल्लेबाज बना। Which Batsman become the first batsman in the history of IPL to get retired hurt? So the correct answer is option A, R Ashwin. Okay, अब आर अश्विन बन गए हैं first batsman in the history of IPL to get retired hurt. अब ये रिटायर्ड हर्ट क्या होता है? ओके, रिटायर्ड हर्ट में क्या होता है कि अगर किसी प्लेयर को ड्यूरिंग मैच कहीं चोट लग जाती है तो वो मैच नहीं खेल पाते हैं। ओके, बट आर अश्विन को चोट भी नहीं लगी थी, फिर भी उन्होंने मैच खेलने से मना कर दिया और उस मैच के लिए उन्होंने वहाँ पर रिटायर्ड ले लिया। सो, इसी को कहा जाता है retired hurt. Okay, so retired hurt कौन बने हैं पहले बैट्समैन? आर अश्विन। ओके, तो कैसे ध्यान रखना है कि रिटायर्ड हर्ट, तो रिटायर्ड किसने ले लिया कि जो गेम को विन करने के लेवल तक का नहीं खेल पा रहा है, विन करने के लेवल तक का नहीं खेल पा रहा, तो विन यानी कि R Ashwin. Okay, twelfth question is, वर्ष 2022 में आईपीएल के किस संस्करण का आयोजन किया गया था? तो which edition of IPL was organised in the year 2022 is option B fifteenth. Okay, so कैसे याद रखा था हमने कि IPL 2022 को खेलने के लिए ना हर एक इंसान फिट चाहिए, तो फिट यानी कि फिफ्थ यानी कि fifteen. Okay, question number next is, वर्ष 2022 में गुजरात टाइटंस के साथ किस अन्य टीम ने आईपीएल में पदार्पण किया? Which other team made their IPL debut in the year 2022 along with Gujarat Titans? So the correct answer is option C, Lucknow Super Giants. Okay, so Gujarat Titans के साथ साथ लखनऊ सुपर जायंट्स ने भी आईपीएल में अपना डेब्यू किया है ईयर 2022 के आईपीएल में। ओके, फोर्टीन क्वेश्चन इज, IPL 2022 की प्रायोजक कंपनी कौन है? Who is the sponsor company of IPL 2022? So the correct answer is option B, Tata. Okay, question number 15 is, IPL 2022 की नीलामी का सबसे महंगा खिलाड़ी कौन है? Who is the most expensive player in IPL 2022 auction? Okay, so the correct answer is option A, Ishan Kishan. अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है ना, सबसे महंगा। ओके, तो जो भी प्लेयर सबसे महंगा बिका होगा ना तो उसके अंदर शान आ गई होगी, है ना, तो वो बिल्कुल सारे टीम्स प्लेयर में ना शान से चलता होगा, तो शान यानी कि Ishan Kishan. Okay, sixteenth question is, IPL के इतिहास में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? Who has become the highest wicket taker in the history of IPL? Okay, so the correct answer is option C, Dwayne Bravo. Okay, अब जो भी सबसे ज़्यादा विकेट लेगा ना तो क्या कहेंगे, तो क्या कहा जाता है ना, ब्रेवो, ब्रेवो, तो ब्रेवो यानी कि Dwayne Bravo. Okay, question number 17 is, किस टीम ने सबसे ज़्यादा आईपीएल खिताब जीता है? Which team has won the most IPL title? So the correct answer is option D, Mumbai Indians. Okay, so Mumbai Indians ने 5 बार टाइटल जीता है और चेन्नई सुपर किंग्स ने 4 बार ये टाइटल जीता है। ओके, एटीन्थ क्वेश्चन इज, निम्नलिखित में से कौन यूनिकॉर्न का दर्जा हासिल करने वाला पहला भारतीय खेल उद्यम बन गया है? Which of the following has become the first Indian sports enterprise to achieve unicorn status? So the correct answer is option B, CSK. Okay, अब सीएसके बन गया है first Indian sports enterprise to achieve unicorn status. अब यूनिकॉर्न क्या होता है ना कि ये स्टार्टअप कंपनीज होती हैं जिनका जो वर्थ है, नेट इनकम जो है वो वन बिलियन के ऊपर पहुंच जाती है, तो उसको क्या कहा जाता है, तो वो एक यूनिकॉर्न कंपनी बन जाती है कोई भी स्टार्टअप। ओके, सो कौन पहला बना है, सीएसके बन गया है। अब यहाँ पर किसकी बात हो रही है ना, स्टार्टअप कंपनी यानी कि यूनिकॉर्न का स्टेटस मिल गया है। ओके, तो जितनी भी स्टार्टअप कंपनी होती है ना, तो वो शुरू शुरू में कैसी होती है, नई नई होती है। तो नई नई यानी कि चेन्नई। ओके, सो चेन्नई भी नई नई होते होते अब एक यूनिकॉर्न स्टेटस इसको मिल गया है। Okay, question number 19 is IPL के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Who is the current chairman of IPL? So the correct answer is option C, Brijesh Patel. अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है ना, चेयरमैन ऑफ आईपीएल। तो आईपीएल में क्या होता है ना, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के प्लेयर्स पार्टिसिपेट करते हैं, यानी कि ये डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज को आपस में यूनाइट करने का मौका देती है, है ना। तो किसका काम करती है ये आईपीएल, एक ब्रिज का काम करती है, है ना। तो इंडिया से अदर कंट्रीज को जोड़ने का काम करती है, अदर कंट्रीज से जोड़ने का काम। सो ब्रिज की तरह काम करता है आईपीएल। तो ब्रिज यानी कि ब्रिजेश पटेल। ओके, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का हमें ध्यान रखना है। ट्वेंटी क्वेश्चन इज, पहला आईपीएल कब खेला गया? तो when was the first IPL played? तो पहला आईपीएल कब खेला गया है? ऑप्शन बी 2008 में। ओके, अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है, फर्स्ट आईपीएल। तो जब भी फर्स्ट आईपीएल खेला गया होगा ना, तो सबके साथ की जरूरत होगी। तो सबके साथ यानी कि इस आईपीएल को ऑर्गेनाइज करने में सबका हाथ होगा। तो हाथ यानी कि 8 यानी कि 2008। Okay, question number 21 is 200 IPL match खेलने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? Who has become the first cricketer to play 200 IPL matches? So the correct answer is option C, M S Dhoni. अब यहाँ पे क्या लिखा है ना, 200, तो 200 यानी कि दूसरा दो, तो दूस-, 200 से क्या समझ में आ रहा है, दूसरा दो, तो दूसरा दो यानी कि दो Dhoni. Okay, so M S Dhoni बन गए हैं 200 आईपीएल मैच खेलने वाले पहले cricketer. Okay, question number 22 is IPL के इतिहास में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है? Who is the highest run scorer in IPL history? So the correct answer is option C, Virat Kohli. Okay, so Virat Kohli है highest run scorer in IPL history. Okay, so IPL से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट MCQ questions थे उसे भी आज हमने यहाँ पर देख लिया है एंड आई होप आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ और याद भी हो गया होगा। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। सो, इसी वीडियो से आपके लिए आज का क्वेश्चन है कि IPL 2022 में किस खिलाड़ी ने पर्पल कैप जीता है? Which player has won the purple cap in IPL 2022? और इस क्वेश्चन का आंसर आपको नीचे ट्रिक से याद करके, ट्रिक से ध्यान रख के इसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें और पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं learn with tricks. Okay, so do like, share, comment and subscribe. Thanks for watching.